यहां पर हमारा माइक कराब हो गया और पॉब्लिक बीटिंग करना मुश्किल लगा जी बिलको ठीक बात है तो मैंने तोचा कि हम थोड़ा यूकी के बारे में बात्चीफ कर लें और आप अपना पर्स्पेक्ट्रम हमें बताईए हम आपको अपना पर्स्पेक्ट्रम बताते हैं तोड़ी दिस्केशन करते हैं ठीक बात है मैं सबस्क्ता हो कि जब मारी खराब हो गया हम दोरह बात करेंगे वो रिकॉर्ड हो करके जाएगी तो लोग बैतर और अच्छा सुनेगे और अच्छा अच्छा रिजाट आएगा और क्योंकि सोशल मीडिया से वेल कनेक्टे हैं तो सब लोगों को जानकारी मिल जाएगी कि हमारा आप क्या बोलना है यूपी जो 80 सीटे दे रहा है इसमें 79 सीटे समाजभादी पार्टी कॉंग्रेस इंडिया घडबन दिन जीत रहा है एक जो क्यूटो है उसमें हम और आप लड़ाई में हैं और इसका क्यूटो नाम प्रफित बहता है जो बनेगी क्यूटो बनी नहीं बनी ताशी के लोग यत्ते करेंगे और फिर बोट डालेंगे इस दुबार मनमर्जी नहीं चलनी है मन की बात नहीं चलेगी हमारे आपकी बात और 140 करोड़ों की बात और सब्विनान की बात होगी और आपने देखा हम जितने बच्छे दिखाई दे रहे हैं जो अगनी भी या पेपर इनी जिसकी बजह से इन नौकरी नहीं मिली है और ये सब रोजगार नौकरी चाहते हैं बीजेपी ने जो जूटे सपने दिखाए थे, इन्वेस्मेंट मीट के जूटा सपना दिखाए थे, जो जूटा सप तो जिसलिए हमें और आप खिल खिल के जो आपने कहा जो इंडिया का नोगरी जी जाएगी तो उस दिशा में हम दो काम करें। और पहली नोगरी पकी स्कीम जिसके माधियम से हर ग्रैजुएट को नोगरी का अधिकार, बेहतरीन प्रेनिंग और बैंक अकाउंट में एक राफ होते साल के आपने नोट किया कि मोदी जी खटागर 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 ओने शुरू कर दी है ये आपके खटागर खटागर के अच्छा आप एक बात बताईए मुझे क्यूरियोसिटी है जोना आप अपने पापा के बारे में मुझे बताएं जी मलाहिम से याजव जी के बारे में मुझे आपकी आपने उनसे क्या सीखा नेता जी और उनके साथ के लोग बिल्को जमीनी रावदीब करते रहे हाना कि नेता जी कुछ्ती पहलवान और गाओं पे ते आप लिकरते हो कुछ्ती नहीं कर बाये जीवन में क्योंकि में इमिर्टी स्कूल में चला गया तो कुछ्ती नहीं कर पाया लेकिन नेता जी कुसी ने धर्दी पुत्र बोले गए हैं कि वो जमीन की बात पो सुनुशती थे घर्दी पर जो लोग इनकी क्या भावना है उसको लेकर के वो आगे महाना चाहते थे और आपका इस छेश से और इस शेयर से आज का लगाब नहीं है जो इमोशनल कनेक्ट आपका इस शेयर और शेयर से है वो शाहिद और किसी राजने ते परिमार का नहीं होगा तो नेता चीसे उनका हाड़ वर्ट और अपने लक्ष के लिए लगातार काम कते रहना जो गैर बराबरी की लड़ाई डॉक्टर रामन और रोया यहीं लड़े थे हाना कि हमारी आपकी विचार धारागिया तक्राव रहा लेकिन हमारे ग्र्टिकत या जो सिद्धान्त में कभी समझ बट मुझे लगता है कि अब एक नई तरीके के पार्ट्रिशिप बन ली है क्योंकि जो इसबार हमारा कोपरेशन है शायद पहले ऐसा कोपरेशन नहीं है मतलब बिलकुल सब जुड़ गया है अच्छा यह है कि जितना उन्होंने कहा दो जड़कों की जोड़ी उतना यूवा आप से हमसे इंडिया गवर्ण से और जोड़ गया है तो यह नेचुरल एलाइंस है और नेचुरल एलाइंस इसलिए लोग मैसूश कर रहे हैं कि वो चाते है कि नौकरी और रोजगार मिले लौकरी और रोजगार मिले यह बड़ी भावना है कि हमसे आप से यूव करेंट कर रहा है सबसे सबसे बड़ी बात मिलगाई की चोट सबसे जादा इन लड़कों को लगती है हमारी दिंकिंग है और आप की भी है कि यह जो 22-25 लोगों को नरेंद्र मोदी जी ने पूरा गपूरा धन पकड़ा है उसको ठीक करने के लिए जो हमारे युवा हैं माताय बहने हैं उनको डाइरेक्ट बैंक पासांट पे पैसा देना यह जो लोगों के पास पैसा पहुंचने से जो अर्थ प्रवस्था को लाम मिलेगा मैं समस्ता हूं इनका भागी में बनेगा और देश के अर्थ प्रवस्था ही बैतर होगी यह जुरुवी स्कीम है कि इनके एकाउन में पैसा पहुंचे इससे धोड़ा बहुत जीवन इस बीजेपी और बीजेपी के Coot के वह सब मुझ जानते हैं एंगर जितना डिसकेशन होगा जितने विशार एक दूसरे को हम सुनेंगे और और एक दूसरे था करेंगे उत्ना हमारा लोगतन मजूत होगा यह भीजेपी जोगोंने और इसका नतीज़ा दिख रहा है कि चाइना हमारी जमीन के अंदर आ गया यह बेरोग्दारी बढ़ती जा रही है जो प्रड़क्शन होता है वो नहीं हो रहा है और पूरा पूरा एक्स्टॉर्शन कि एडी, सीबिया, यह लोग एक्स्टॉर्ट करने हैं। कई बार सुनने को मिला है और सरकार सुखार नहीं कर रही है लगदा कि हमारी सीमा असुरुचित हो गहीं और अन्वाचल के आसपास या सीमा जो चीन से चू रही है वो बहुत असुरुचित है तो चीन से जहां हमारा सिमाओं का खतरा है, वहीं चीन से हमारे बजार को भी खतरा है, तो कहीं ने कहीं हम लोगों को अपनी manufacturing economy और manufacturing economy को बढ़ाबा देना पड़ेगा. और ये जो schemes है, पहली नौकवी, पक्की और महायोक्षटी ये manufacturing system को, economic system को jump start करने के तरीक है. ये बहुत अच्छा jump start होगा, इसको अगर focus हो करके, IIT, Polytechnic, Engineering Colleges को, इन सब को ecosystem में ना करके, मैं समझता हूँ, युगा नौजमाना को अच्छी नौधरी और रोजगार मिल पाएगा. और हमारा लक्ष है, कि सब हर जात को भागेदारी मिले, space मिले, हर institution में, business में, education के system में, तो वो हमारा हम दोनों का लक्ष है. बिल्कुल, और क्योंकि जो बात सभी दल कहते थे, आज इंडिया गर्वंदन कॉंगरेस भी कह रही है, कि समाज एक नहाए जरूरी है, जाती जहना जरूरी है, देश के लिए ये बड़ी चीज है, जो दुनिया में, अमरिका है, यूरोप है, अपने उन लोगों के लिए से पीछे चूढ़ जाते हैं, उनके लिए तुछ करते हैं, जो हमारा जो देश जाती के अभार पे हो फिश्ना है, इसको आगे बनने के लिए ये बड़ी भूनिका होगी इस है, बेढ़ हाची मिदिए हैं नोगे लगता की यह यूनिक मीदिंगें है